तो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा ऐलान किया है, जहां पिछले एक सालों से किसानों का तीन कृषि कानून को लेकर विरोध चल रहा था, वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों को तोहफा देते हुए तीनों कृषि कानून को वापस ले लिया, जिसके बाद लगातार इस पर किसान नेता अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। वहीं ग्रेटर नोएडा में नए कृषि कानून वापसी के ऐलान पर किसानों ने खुशी मनाई है। किसान एकता संघ के कार्यकर्ताओं ने मिठाई बांटकर खुशी मनाई। आपको बता दें कि लंबे समय से किसान लगातार तीन कृषि कानून को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन आखिरकार आज ये बड़ा फैसला लिया गया है, बड़ा ऐलान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया, जिसके बाद से तमाम बॉर्डर्स पर जहां पर किसान बैठे हुए थे पिछले एक साल से, वहां पर जीत का जो जश्न है, खुशी का जो जश्न है वो मनाया जा रहा है। जलेबियां बांटी जा रही हैं, जलेबियां खिलाई जा रही हैं, मिठाइयां बांटी जा रही हैं। इसके अलावा ढोल नगाड़ों के साथ थिरकते हुए जो किसान हैं वो नजर आ रहे हैं। तो गाजीपुर बॉर्डर पर, टीकरी बॉर्डर पर, यहां पर सिंघू बॉर्डर पर भी किसान जो हैं वो जीत का जश्न मनाते हुए नजर आ रहे हैं। कई किसान संगठन ऐसे हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बड़े ऐलान का स्वागत किया है। उन्होंने कहा है कि हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने नए कृषि कानूनों को वापस लेने की घोषणा की है। तो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा ऐलान कर दिया, जहां पिछले एक सालों से किसानों का तीन कृषि कानून को लेकर विरोध चल रहा था, वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों को तोहफा देते हुए तीनों कृषि कानून को वापस ले लिया, जिसके बाद लगातार इस पर किसान नेता अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। अगर ग्रेटर नोएडा की बात करें तो ग्रेटर नोएडा से भी ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं, गाजीपुर बॉर्डर से भी ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं, पश्चिमी uttar pradesh से ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां पर नए कृषि कानून वापसी के ऐलान के बाद किसानों ने खुशी मनाई है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, एक दूसरे को मिठाई खिलाते हुए किसान। तो किसान एकता संघ के कार्यकर्ताओं ने मिठाइयां बांटकर खुशी जताई। आपको बता दें कि लंबे समय से किसान लगातार तीन नए कृषि कानून को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे और एक साल लगभग हो चुका है और इसी के साथ ही अब घोषणा जो हुई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कि तीनों कृषि कानून जो हैं वो वापस लिए जाते हैं, इसके बाद से खुशी का माहौल देखने के लिए मिल रहा है।
आज प्रकाश पर्व पर माननीय प्रधानमंत्री द्वारा किसानों का दर्द समझा, देर आए दुरुस्त आए। आज जो तीन काले कानून थे जिनको लेकर 12 महीने से किसान लगातार आंदोलन कर रहा था, आज माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा उन तीनों काले कानूनों को वापस लिया गया। काले कानून वापस लेने से किसानों में उत्साह है, किसान खुश है, लेकिन इस आंदोलन में हमने खोया भी बहुत कुछ है। हमने अपने परिवार के 700 प्लस लोग खोए हैं, हमको आतंकवादी, नक्सली और खालिस्तानी सुनने को मिला है। लेकिन फिर भी हमारा ये उद्देश्य बिल्कुल नहीं था कि हम प्रधानमंत्री को झुकाएं या सरकार को झुकाएं। हमारा उद्देश्य था देश की ज़मीन बचाना, देश की मंडी बचाना और किसान की ज़मीन बचाना। आज हम उसमें कामयाब हुए हैं, तो पूरे देशवासियों को हम इसकी शुभकामनाएं देते हैं और प्रधानमंत्री जी की पहल का हम स्वागत करते हैं।
आज मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि जिस तरीके से देश के किसानों के साथ और देश के बड़े नेता चौधरी राकेश टिकैत, नरेश टिकैत जी के साथ मिलकर राष्ट्रीय लोकदल के नेता हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत चौधरी जी ने किसानों के हक की लड़ाई लड़ी, तीन कृषि कानूनों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, तो इसमें आज हमारी जीत हुई है। मौजूदा बीजेपी सरकार और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीनों कृषि कानून वापस लेने की घोषणा की है, तो ये देश के किसानों की एक बड़ी जीत है।
भाजपा सरकार के द्वारा आज तीन काले कानूनों को वापस लेने का जो ये निर्णय है, ये दिखाता है कि वो तीनों काले कानून सिर्फ और सिर्फ किसान विरोधी थे। सबसे पहले कांग्रेस पार्टी और श्री राहुल गांधी जी ने इन काले कानूनों के खिलाफ आवाज उठाई, तब पूरी सरकार इन कानूनों को किसानों का हितैषी बताते हुए थक नहीं रही थी। आज भाजपा सरकार बताए कि अगर वो तीन काले कानून किसान विरोधी नहीं थे तो वापस क्यों लिया। ये देश के किसानों की जीत है, संविधान की जीत है, भारत के लोकतंत्र की जीत है। अहंकारी सरकार जो किसानों को मजबूर और मजदूर बनाने के लिए, उद्योगपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए ये काले कानून लाई थी, देश के किसानों के आंदोलन के आगे सरकार को झुकना पड़ा। अहंकारी सरकार की वजह से 600 से ज्यादा किसानों की जान चली गई। यदि इन तीन काले कानूनों को पहले ही वापस ले लिया होता, जब श्री राहुल गांधी जी ने इस काले कानून का विरोध किया था, तो किसानों की जान नहीं जाती।
बड़ा ऐलान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज सुबह अपने संबोधन में 18 मिनट का वो संबोधन, 17।